हेलो चैंपियंस, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि एग्जाम हॉल में जब आप लोग आंसर्स लिख रहे होते हैं तो आप लोगों को ना तीन चार प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आंसर आपको एक तरफ से लिखना है, मतलब कि जिस ऑर्डर में क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन है उस उस ऑर्डर में आंसर करना है, या आपको उस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले करना चाहिए जिस क्वेश्चन का आंसर आपको खूब अच्छे से आता हो। या दूसरा क्वेश्चन आप लोगों का ये होता है कि दूसरा प्रॉब्लम आप लोगों को ये फेस करना पड़ता है कभी-कभी कि आपने तैयारी तो बहुत अच्छी करी थी लेकिन किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल भी नहीं याद आ रहा है, एकदम ब्लैंक हो जाता है दिमाग। तो उस समय कौन सी स्ट्रेटजी यूज करेंगे ताकि उस क्वेश्चन का आंसर लिख पाए, इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तीसरा, हम लोग इस बात पर चर्चा करेंगे कि जो कीवर्ड्स होते हैं या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उसको हम किस पेन से अंडरलाइन करें और कब अंडरलाइन करें। दोस्तों ये आज की जो वीडियो है ये CLASS 10th और क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स जो बोर्ड एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं उनके लिए है। और आप किसी भी बोर्ड से होइए, यूपी बोर्ड, biharboard, किसी भी बोर्ड से होइए, सारे बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं point number one. Point number one हमारा यही है कि क्वेश्चन पेपर का में आंसर लिखते समय strategy to solve question paper in the board exam. ये क्वेश्चन काफी परेशान करता है कि सर जिस ऑर्डर में क्वेश्चन पेपर है उसी ऑर्डर में आंसर लिखें या उस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले लिखें जिसका आंसर हमें सबसे अच्छे से आता है, राइट। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर हर स्टूडेंट के लिए अलग-अलग होगा। मान लीजिए अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, आपको सारे क्वेश्चन के आंसर आते हैं, तो आप क्वेश्चन का आंसर उसी ऑर्डर में करिए जिस ऑर्डर में क्वेश्चन पेपर है। इससे क्या होता है कि जो कॉपी चेकर होते हैं, जो इवैल्यूएटर होते हैं सीबीएसई में या किसी भी बोर्ड में जब आपकी कॉपी चेक होती है, ये उनके लिए काफी कंफर्टेबल हो जाता है आपकी आंसर शीट को चेक करना, क्योंकि केवल आपकी आंसर शीट उनको थोड़ी चेक करनी है, उनके तो ढेर सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनकी आंसर शीट चेक करनी होती है, तो उनका काम आसान हो जाएगा। तो वो खुश होकर के आपको जाहिर सी बात है ज्यादा मार्क्स देंगे। लेकिन अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं है, मतलब आपको लगता है कि यार नहीं यार मुझे सारे क्वेश्चन का आंसर अच्छे से नहीं आता है, अगर ये सिचुएशन है तो आप सबसे पहले उस क्वेश्चन का आंसर दीजिए जो आपको सबसे अच्छे से आता है। एक्चुअली होता क्या है, जब इवैल्यूएटर कॉपी चेक करना शुरू करते हैं तो उनको पहले क्वेश्चन का आंसर पढ़ते ही आइडिया तो लग जाता है कि इस ये कैसा स्टूडेंट है, लेकिन दूसरे तीसरे चौथे क्वेश्चन का आंसर पढ़ते पढ़ते बिल्कुल उनका माइंड मेकअप बन हो चुका होता है कि ये स्टूडेंट कैसा है, पढ़ने वाला है या नहीं पढ़ने वाला है। तो अगर आपका पहला दूसरा तीसरा क्वेश्चन अच्छा जाएगा, आप अच्छे आंसर लिखेंगे, तो एग्जामिनर के दिमाग में आपकी पॉजिटिव इमेज बनेगी और वो डेफिनेटली आप अच्छे मार्क्स पाएंगे। चलिए now will discuss point number two.
पॉइंट नंबर टू हमारा है बोर्ड एग्जाम में किस कलर के पेन का यूज करें। देखिए दोस्तों, बोर्ड के एग्जाम में आपको चार कलर की पेन्स लेके जाना चाहिए और अभी हम डिस्कस करेंगे कि इन चारों कलर का, चारों कलर की पेन का कहां कहां इस्तेमाल होगा। बोर्ड के जो बोर्ड के टॉपर्स रहे हैं उनकी आंसर शीट भी आगे, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन पहले देखिए कौन से चार चार कलर्स की पेन लेके जानी चाहिए आपको। आपको ब्लू लेके जानी चाहिए, ब्लैक, ब्लू और ब्लैक आपको जेल पेन लेके जानी चाहिए। तीसरा आप ग्रीन और येलो, ग्रीन और येलो कलर का, ये सारे कलर्स CBSE board में अलाउड हैं। ग्रीन और येलो कलर की स्केच पेन या हेडिंग मार्कर आप ले सकते हैं। अच्छा, इन सब जो मैंने चार पेन्स बताए इनकी जरूरत क्या है, आइए समझते हैं इसे। इनकी जरूरत इसलिए पड़ती है, ध्यान दीजिए, CBSE board की या किसी भी बोर्ड के एग्जाम में देखिए ये आपको ना मार्जिन बनानी होती है। अच्छा, ये मार्जिन क्यों बनानी होती है बता दूं आपको, लेफ्ट और राइट दोनों में वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर लेफ्ट में और वन सेंटीमीटर राइट में। ये जो मार्जिन आप बनाएंगे आप इसे ब्लैक पेन से बनाएंगे, राइट। अच्छा, यहां पे ये जो मार्जिन है ये क्यों मार्जिन छोड़नी है, अभी टॉपर की आंसर शीट है उसमें हम लोग देखते हैं और उसका रीजन भी मैं आपको बताता हूं। पहला तो पेन का यूज हो गया, ब्लैक से आपने ये कर दिया। अब उसके बाद देखिए आप लिखेंगे सेक्शन, राइट, आपने लिखा section, section A, for example section A लिखा आपने, राइट। अब सेक्शन तो आपने लिख दिया, अब इस सेक्शन ए लिखने के बाद आप इसे ग्रीन पेन से अंडरलाइन कर सकते हैं, राइट। तो पेन का पहला यूज हो गया यहां पे मार्जिन बनाने के लिए ब्लैक कलर की पेन। फिर आपने यहां जो सेक्शन ए लिखा, ये वर्ड ये तो ब्लू से लिखोगे लेकिन अंडरलाइन आप ग्रीन से करोगे। उसके बाद क्या होता है, सपोज आप क्वेश्चन नंबर वन का आंसर लिख रहे हो तो आप यहां पे मार्जिन पे, ये मार्जिन इसलिए बनता है, मार्जिन इसलिए बनाया जाता है क्वेश्चन नंबर वन, राइट। ऐसे क्वेश्चन नंबर वन आप लिखिए और उसके बाद उसका आंसर आप ब्लू कलर की पेन से लिखेंगे। और एक चीज और होता है कि जैसे मान लीजिए जब आप वो वन मार्कर क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं तो हर आंसर के बाद एक लाइन आपको छोड़ना है। मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर वन का आंसर लिखा यहां पे, राइट, इस लाइन पे लिखा, मान लीजिए कुछ भी लिखा आपने, इस पे आपने कुछ भी लिखा, मान लीजिए लिख दिया आपने दिल्ली लिखा फॉर एग्जाम्पल आपने, राइट। उसके बाद एक लाइन आपको छोड़ना है, एक लाइन छोड़ने के बाद दूसरी लाइन, मतलब इस लाइन को आपने छोड़ दिया। अब क्वेश्चन नंबर टू आप यहां से अटेम्प्ट करेंगे। कहने का मतलब जितने भी वन मार्कर क्वेश्चन आप करेंगे हर वन मार्कर क्वेश्चन के बाद आपको एक लाइन छोड़नी है, राइट, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए आप two marker, three marker, four marker यानी लॉन्ग टाइप आंसर लिख रहे हैं या शॉर्ट टाइप के आंसर्स लिख रहे हैं, तो हर आंसर के खत्म होने पे आपको दो या तीन लाइन छोड़नी है और उसे ब्लैक से अंडरलाइन कर देना है। आइए आंसर शीट, टॉपर के आंसर शीट देख के हम लोग डिस्कस करते हैं। आप फॉर एग्जांपल इस तरीके से आप देखिए, ये देखिए जैसे कि उन्होंने लिखा है सेक्शन, है ना, इन्होंने तीन बार लाइन खींची, तीन बार लाइन खींचने की जरूरत नहीं, आपने सेक्शन ए लिख दिया। सेक्शन ए लिखने के बाद आप ग्रीन कलर के, आपको सेक्शन ए वर्ड ये ब्लू से लिखना है और उसको ग्रीन कलर की पेन से अंडरलाइन कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे ना question number one, question number two, question number three, जो मैंने आप लोगों से बोला था कि मार्जिन आपको बनाना, क्यों बनाना है, इसलिए बनाना है ताकि आप क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन का सीरियल नंबर लिख सकें। और दूसरा यहाँ पे एग्जामिनर मार्क दे, मार्क्स आपके अलॉट करते हैं, यहाँ पे मार्क्स देते हैं, इसलिए मार्जिन बनाना बहुत जरूरी है। और मार्जिन लेफ्ट में भी बनाना है और राइट में भी बनाना है, क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनका मार्क्स उनको राइट में देना होता है और कुछ का लेफ्ट में देना होता है, वो, वो, वो डिटेल आपके काम की नहीं, इसलिए उसमें हम डिस्कस नहीं करेंगे। और देखिए जितने भी वन मार्कर क्वेश्चन आप लिखते हैं, लिखने के बाद देखिए एक लाइन, एक लाइन आप जरूर छोड़िए, नहीं तो कभी-कभी गलती से एग्जामिनर आपके दो आंसर्स को एक ही आंसर मान लेंगे और आपका नुकसान हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में भी आप देख लीजिए जितने वन मार्कर हैं, वन, वन, वन लाइन का गैप छोड़ा जाता है, है ना। नेक्स्ट देखते हैं। अब मान लीजिए जैसे कि ये देखिए ये दो हज़ार, ये 2022 का 2022 के टॉपर की आंसर शीट है। अब देखिए जैसे इन्होंने कोई लॉन्ग आंसर लिखा है, लॉन्ग आंसर इनका खत्म हो, ध्यान दीजिए आप लोग, लॉन्ग आंसर खत्म हो, देखिए ये तीन, ये ब्लैक कलर की पेन का यूज यहाँ पे होगा। इससे क्या होगा कि एग्जामिनर को क्लियरली ये दिख जाएगा कि आपका एक आंसर पूरा हो गया और दूसरा आप लिखने वाले हैं। फिर देखिए, हाँ एक इंपॉर्टेंट बात बताने वाला था, जैसे आपने section A, section B, section C, इसको जब आप लिखेंगे तो ब्लू पेन से, लेकिन अंडरलाइन करेंगे ग्रीन पेन से। आप येलो से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ग्रीन से कर सक, ग्रीन से आपने करना शुरू किया तो ग्रीन पेन से ही करिए। अच्छा, अब फिर येलो पेन का यूज कहाँ आएगा, जैसे आंसर्स में आप लोग देखिए हेडिंग लिखते हो, राइट, हेडिंग में तो ग्रीन पेन से अगर आप सेक्शन अंडरलाइन कर रहे हैं तो हेडिंग को अंडरलाइन करने के लिए आप येलो पेन का यूज कर, करिए। इससे क्या होगा, क्लियरली सारी चीजें दिखती रहेंगी। जो इवेल्युएटर हैं, जो कॉपी चेकर है, उनके लिए बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए, आपकी आंसर शीट को चेक करना, उनको कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगी, राइट। अब नेक्स्ट जैसे देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, देखिए इस टॉपर ने क्या किया है, सेक्शन ए लिखा है, फिर ग्रीन से ही, मतलब सेक्शन को सेपरेट किया है ग्रीन से, हेडिंग्स को अंडरलाइन किया है येलो पेन से, येलो हाईलाइटर से या मार्कर से। उसके बाद जहां जहां इनका आंसर खत्म हो रहा है, देख रहे हो आप, ब्लैक पेन से लाइन खींचिए ताकि एग्जामिनर को क्लियरली पता चल जाए, राइट। चलिए now will discuss the next point, जिसपे हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि अगर बोर्ड एग्जाम में कोई आंसर आपको याद नहीं आ रहा है तो कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी है, कैसे, फिर भी कैसे उस क्वेश्चन का आंसर आपको लिख करके आना है। सबसे पहले तो देखिए, मान लीजिए जैसे क्वेश्चन नंबर 1 2 3 तो आपने कल ही आपको 4 नहीं आ रहा है तो आपको परेशान नहीं है, क्वेश्चन नंबर 4 को आप सर्कल लगा के छोड़ दीजिए, आप आगे बढ़ जाइए और बाकी के क्वेश्चन का आंसर आप दीजिए। जब आपका आ, सारे क्वेश्चन का जब आप आंसर लिख चुके होते हैं, उसके बाद just close your eyes, take a deep breath and try to recall कि ये जो क्वेश्चन आया है वो किस पर्टिकुलर चैप्टर से आया है, ये रिकॉल करने की कोशिश कीजिए। जब आपको चैप्टर याद आ जाए तो ये रिकॉल करने की कोशिश करिए कि चैप्टर के किस हेडिंग से वो चैप्टर वो क्वेश्चन है, किस हेडिंग से। आप देखोगे ना धीरे धीरे वो सारा का सारा आंसर आपको रिकॉल होने लगेगा। अगर लेकिन आप वहीं अटक जाओगे क्वेश्चन नंबर फोर पे, तो जो question number five, question number six जो आगे के क्वेश्चन है, क्योंकि आप डिस्टर्ब हो जाओगे, पैनिक करोगे, जब आप पैनिक करोगे जो जिस क्वेश्चन का आंसर आपको आ रहा है आप वो भी भूल जाओगे, है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन के लिए ये स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए। चलिए अब हम लोग अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है जो कि फोर्थ पॉइंट है हमारा, कि कीवर्ड्स एंड इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस को कब अंडरलाइन करना है। इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आ, मैं चाहूंगा कि आप लोग इस फैक्ट की तरफ ध्यान दीजिए। जो हमारे CLASS ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं वो तो जानते हैं, लेकिन जो CLASS 10th वाले हैं वो नए हैं, आ, उन, उनके लिए भी जानना बहुत जरूरी है। देखिए बोर्ड का एग्जाम आपका शुरू होता है टेन थर्टी से और आपको वन थर्टी तक लिखना अलाउड है। टेन थर्टी से वन थर्टी तक आपको लिखना अलाउड है, राइट। लेकिन एक चीज आपको बताना चाह रहा हूं, ट्वेल्थ वाले दोस्तों को पता है कि टेन फिफ्टीन से लेकर के टेन थर्टी तक आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाता है, राइट। ये रीडिंग क्वेश्चन पेपर, इस टाइम में क्वेश्चन पेपर की रीडिंग करनी होती है। जैसा कि आप लोग जानते हो, जैसे कि अपना लैंग्वेजेस का पेपर हुआ, हिंदी इंग्लिश का, तो इसमें कॉम्प्रिहेंशन, तो इस टाइम में कॉम्प्रिहेंशन को पढ़ने की फटाफट पढ़ के खत्म करने की कोशिश करिए और समझने की कोशिश करिए। और आजकल तो हिस्ट्री हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो, चाहे CLASS 10th की एसएसटी हो, सब में केस बेस्ड या सोर्स बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो ये जो पंद्रह मिनट मिलता है ना, इसमें कोशिश करिए केस बेस्ड और सोर्स बेस्ड क्वेश्चन को फटाफट पढ़ करके समझ करके आप रेडी रहो, राइट। तो पंद्रह मिनट को आप जो रीडिंग का टाइम मिला इसमें आपने यूटिलाइज कर लिया। अब हम आते हैं ये कीवर्ड्स एंड जो इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस हैं उसको अंडरलाइन कब करें और किस कलर की पेन से करें। ध्यान दीजिए, आपके जो स्कूल वाले टीचर्स भी बताते होंगे ना कि आंसर में आप कीवर्ड्स जरूर लिखिए और जो इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस हैं आंसर में उसे अंडरलाइन करिए। जी हाँ, बिल्कुल करिए, राइट। उससे आपको अच्छे मार्क्स मिलने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। अब आपको करना क्या है, अब आप, आप में से ढेर सारे लोग लास्ट टाइम तक यानी वन थर्टी तक भी आंसर नहीं कंप्लीट कर पाते हैं, तो उसके लिए आप लोग आंसर राइटिंग की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करिए, राइट, ताकि आपकी स्पीड और हैंड राइटिंग दोनों अच्छी हो जाए। अब कीवर्ड्स और इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस को हाईलाइट कब करना है, जब आप आंसर राइटिंग खत्म कर लें तब। उसके लिए आपको आंसर राइटिंग वन फिफ्टीन तक खत्म करनी हो, वन फिफ्टीन पी एम तक खत्म करनी होगी, चाहे आप टेंथ में हैं चाहे आप ट्वेल्थ में हैं, ताकि आप पंद्रह मिनट निकाल सको और इन फिफ्टीन मिनट्स में आपने जितने भी आंसर्स लिखे हैं सबको ध्यान से पढ़ें और अपनी गलतियां पता, जहां पे गलतियां मिले उसको सही करें और इंपॉर्टेंट हेडिंग्स और इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स और इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस को आप लोग ब्लैक पेन से, ब्लैक पेन से आप हेडिंग को तो येलो मार्कर से या स्केच पेन से करें, लेकिन जो इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस हैं और कीवर्ड्स हैं उनको आप लोग ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आ रही है प्लीज सब्सक्राइब lets score100। इस तरह की वीडियो मैं लाता रहता हूं। Thank you so much.